दोस्तों नमस्कार पढ़ाई से परिशान होकर नाबालिक ने किया सुसाइड दो दिन से लापता था घर से आदा किलोमेटर दूर पेड़ पर लटका मिला सव मामला बाडमेर जिले के गुडामालानी थाने के तेजिया वास गाउं का हैं पूरी बाद मैं आपको बता देता हूँ दो दिन से लापता 17 साल के स्टुडेंट का सव घर से आदा किलोमेटर दूर पेड़ से लटका हुआ मिला परिजनों ने 25 दिसंबर को गुमसुदगी की रिटपोर्ड थाने में दर्ज करवाई थी साथ ही सोसल मीडिया पर अलगलग सोसल मीडिया प्लेटफॉन पर विग्यापन भी दिये थे और 27 दिसंबर बुधवार को 12 बजे एक ग्रामेंड ने उसे पेड़ पर साड़ी से ब भरत की गुमसुदगी की रिपोर्ड दी थी इसके अनुसार 25 दिसंबर की सुबह 10 बजे बरत उनके साथ खेत पर था इसके बाद वह बिना बताय चला गया आज पास ढूंडा तो नहीं मिला इसके बाद परिजनों ने आज पास पड़शा से पुस्ताज की और साम को पुल कोई सुराग ने मिला सुबह पुलिस को आप फोन आया तो मौके पर पहुंचे देखा तो साड़ी का फंदा लगा कर बरत लटका हुआ था पुलिस मामले की जांच कर रही हैं गुडामालानी थाना दिकारी सुरज राम चोदरी ने बताया कि तेजयवास गुडामालानी न मामला दर्ज कर लिया था वहीं सव का पोस्ट माटम करवाकर सव परिजनों को शुपूद कर दिया है विवक दो दिन से गयव था ऐसे में पता लगाया जा रहा है कि विवक ने शुचाइड कब किया है और क्यों किया है पुलिस इस मामले में जुटी भी हैं जोड़े रहे कि वह बर्थकमार जंगल में बबुल की बेट से लिखता है इसको नोटेब रहे हैं इसको को सीसी गुड़ा मनले में डपाया गया है और पीम तरह के सब प्रिजनों को शुपूर क्या है